नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Abhishek Rajak में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि जो Abhyudaya Yojana का ऑनलाइन एग्ज़ाम हुआ है उसका रिजल्ट कब तक आ जाएगा। तो चलिए जान लेते हैं कि आपका रिजल्ट कब तक आएगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं, इस वक्त हम अभ्युदय योजना के ऑफिशियल पेज पे हैं, जहाँ पे देख सकते हैं हमने अपने अकाउंट में लॉगिन किया है। जैसे ही हम अपने अकाउंट में लॉगिन किए हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे अकाउंट की सारी डिटेल यहाँ पे मिल जाएगी। और जैसे ही आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं लिखा गया welcome Abhishek, you have selected. तो बहुत लोगों को ये मैसेज दिख रहा है तो उनको लग रहा है कि वो सेलेक्ट हो चुके हैं। तो मैं आपको बता दूं, ये ऐसा कुछ भी नहीं इसमें बताया गया है कि आप सेलेक्ट हो चुके हैं। इसमें यही बताया गया कि आप यूपीएससी के लिए एग्ज़ाम दिए हैं, उसी के बारे में बताया गया है। आप इन सब बातों पे ना विश्वास करें कि आप सेलेक्ट हो गए हैं या नहीं सेलेक्ट हुए हैं। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपने ऑनलाइन एग्ज़ाम दे दिया है तो आपका जो रिजल्ट है वो बहुत जल्द आउट कर दिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पे ये बताया जा रहा है ऑफिशियल वेबसाइट पे कि आपका जो रिजल्ट है अगर आप उत्तीर्ण होते हैं तो उसका वेबसाइट पर सूची अपलोड कर दिया जाएगा, नहीं तो अगर आप परीक्षा में पास होते हैं तो आपके ईमेल आईडी पर एक मैसेज जाएगा और साथ में ही आपके फ़ोन नंबर पे एक कॉल जाएगा। तो इस दो तरीक़ों से आपका रिजल्ट आपको पता चल जाएगा अगर आप उत्तीर्ण हुए होंगे तो। क्योंकि यहाँ पे पिछली बार भी ऐसे ही हुआ था, जो बच्चों ने एग्ज़ाम दिया था और जो बच्चे पास हो गए थे तो उनके मोबाइल नंबर पर और ईमेल आईडी पर मैसेज गया था। इस तरीके से उनको पता चला था कि वो सेलेक्ट हो चुके थे। तो इस तरीके से आपका जो रिजल्ट आ जाएगा। तो ये छोटी सी जानकारी थी। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।